श्री सदगुरु महाराज का प्रवचन, मन से स्वतंत्र कैसे होंगे। धर्मानुरागनी प्यारी जनता, ईश्वर की भक्ति को समझ सकें इसके लिए आपको याद दिलाता हूँ। ईश्वर की भक्ति के समझने में पहले ईश्वर स्वरूप का निर्णय होना चाहिए। ईश्वर मायातीत होने के कारण इंद्रगम्य नहीं है, इसलिए वे प्रत्यक्ष नहीं है। भक्ति कहते हैं सेवा को। जो प्रत्यक्ष नहीं है उनकी सेवा हम कैसे करें? उनके प्रत्यक्ष रूप का भजन या भक्ति संतों के संग भी है। यह एक तरह की सेवा है जहाँ ईश्वर संबंधी कथाएं हों, सुनो, यह भी एक तरह की भक्ति है। इंद्रियों को काबू में रखने के लिए बहुत से कर्मों से अपने को बचाए रखो। पंच पापों से बचे रहकर भी सज्जनों की धर्मानुकूल वार्ता जा सकता है। इंद्रियों के रोकने का स्वभाव वाला बनने के लिए केवल विचार से ही नहीं होता है। इंद्रियों के संग मन की धारें लगी रहती है। इन धारों को इंद्रिय के स्थानों से समेट कर एक केंद्र पर रखो तो दमशीलता होगी। दमशीलता के अंदर मन का रूप बहिर्मुख से अंतर्मुख हो जाता है। यह उद्रगमन की यह उद्रगमन ही ईश्वर की भक्ति होती है। जैसे जगन्नाथ जी जाने वाले का चलना जगन्नाथ जी की भक्ति है, उसी प्रकार ईश्वर की ओर चलना भी ईश्वर की भक्ति है। जो लोग ईश्वर के प्रत्यक्ष दर्शन के वास्ते अंदर अंदर चलते हैं, उनका वह चलना ईश्वर भक्ति के अंदर दाखिल है। किसी भी मंदिर में मूर्ति का दर्शन करके प्रत्यक्ष दर्शन की लालसा रह जाती है। दर्शन प्रत्यक्ष होना चाहिए। अंतर्गामी को प्रत्यक्ष दर्शन होता है। बाहर घूमते हो इंद्रियों के संगे संग और अंदर घूमते हो, इंद्रिय और शरीर का संग छोड़कर अंदर चलते चलते आने का पता लग जाएगा, उसी को ईश्वर का भी पता लगेगा। चेतन आत्मा के ऊपर से जब सब आवरण उतर जाते हैं तो आत्मदृष्टि होती है। यह आत्मदृष्टि किसी के देने से नहीं होती। अंतरंग साधना द्वारा ईश्वर की ओर चलना ईश्वर की भक्ति है, यही पराभक्ति है। जीवात्मा शरीरों को छोड़ते छोड़ते परमात्मा में अपने आप जा मिलती है। दमशील होने के साथ साथ समशील भी होना चाहिए। दम के बिना सम नहीं होता है। सम का साधन पूर्ण सिमटाव में पहले बिंदु पर अवस्थित रहकर वहाँ जो शब्द होता है उसको ग्रहण करके होता है। जहाँ कंपन है वहीं शब्द है, जहाँ कंपन नहीं वहाँ रचना नहीं। कंपन में शब्द अनिवार्य रूप से होता है, सभी शब्द सुन नहीं पाते, इसलिए कहते हैं कि कंपन में शब्द नहीं होता। कम से कम बीस कंपनांक के शब्द को तो ज़्यादा से ज़्यादा बीस हज़ार या तीस हज़ार कंपनांक के शब्द सुन सकते हैं, उससे कम या अधिक कंपनांक के शब्द को सुन नहीं सकते। चाहे स्थूल जगत हो या सूक्ष्म जगत हो, बिना कंप के रचना बन नहीं सकती। जहाँ रचना है वहाँ शब्द है, ऊपर का शब्द नीचे दूर तक आता है। अभ्यासी एक बिंदु पर उस स्थूल उस सूक्ष्म मंडल के केंद्रीय शब्द को सुनता है। एक बिंदुता के कारण सूक्ष्म मंडल में प्रवेश हुआ, इसलिए सूक्ष्म मंडल के केंद्र का शब्द पकड़ा जाता है। संतों ने पुकार कर कहा है, जही शब्द से प्रकट भय सब, सोई शब्द गए लीजिए। कबीर साहब यही ईश्वर का प्रतीक है। ईश्वर तक पहुंचने का दृश्यमान चिन्ह बिंदु है। बाहर में प्रतीक बनाते हैं, यह स्वकृत है। ईश्वरकृत चिन्ह जैसा मनुष्यकृत चिन्ह नहीं हो सकता। चलना रास्ते पर होता है, रास्ते का ओर छोर होता है। इसका आरंभ एक बिंदुता से होता है और अंत परमात्मा में होता है। यह ज्योति मार्ग और शब्द मार्ग सबके अंदर अंदर मौजूद है। अध्यात्म वैज्ञानिक अपने शरीर रूपी धरती में खोज कर ज्योति और शब्द पाते हैं। नहीं करने वाला अगर कहे कि नहीं है तो उसका यह कहना गलत है। प्रत्याहार में जो हैरानी होती है वह साधन करते करते मिट जाती है। समशीलता शब्द साधना में होती है। पराभक्ति को जो नहीं जानते हैं वे मोटी भक्ति को पकड़े जाते हैं। पूजा पाठ में जो एकाग्रता आती है उससे अधिक अधिक एक बिंदुता में आती है। स्थूल भक्ति भक्ति का पैर है और सूक्ष्म भक्ति भक्ति का सिर है। केवल पैर ही पैर नहीं जानो, सिर को भी जानो। पंच पापों, झूठ, चोरी, नशा, हिंसा और व्यभिचार से बचे रहो। संसार में दुष्ट कर्म से जनता में कष्ट होता है। हम लोगों को स्वराज प्राप्त है, इसके लिए कितने गोली के शिकार हुए और फांसी पर चढ़े, परंतु सुखी हम अपने को नहीं पाते। हमें पापों से रहित होना चाहिए। अपने को पापों से छुड़ा ले तो दुष्ट कर्म बिल्कुल मिट जाएंगे और स्वराज में सुराज हो जाएगा। ईश्वर की भक्ति करने वाले पापों से छूटते हैं। सबको चाहिए कि अपने को भक्त बना लें। किसी तरह धन कमा लो, इसमें पापों को नहीं छोड़ते, परंतु ईश्वर की भक्ति में पंच पापों को छोड़ना आवश्यक है। अपने तई अपने को ईश्वर तक पहुंचना ही ईश्वर की भक्ति है। हम लोग तन में स्वतंत्र हो गए हैं, परंतु मन से नहीं। यह प्रवचन पूर्णिया जिला अंतर्गत ग्राम रुपौली में दिनांक सत्ताईस बारह उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी के अपराह्नकालीन satsang में हुआ था। श्री सदगुरु महाराज।